सद्धसारी गुप्त या गुप्ता मेरे पिताजी के एक दोस्त पुआ करते थे रभीपाल गुप्ता तब हम लितना ज्यादा नних जानते थे मोगर यह पता था कि यह भद्या समाश से हैं भद्या कमुप्त से हैं मगर मेरे फादर के बड़े अच्छे दोस्त रहे क्योंकि हमारे बैपार ठीक ठाग रहते थे और सभी से मिलना जुलना भाहिचारा बहुत बढ़िया था हमारे घर एकसर आए जाये करते थे और हमारे घर का खाना उन्हें बहुत पसंद था क्योंकि उसमें लहसन प्याज बगरा सब होते थे और बड़ा स्वादिष्ट खाना होता था जब भी आते थे खाने की टाइम पर आते थे उनको पिदाजी खाना खलाते थे और वो बड़े प्यार से खाना खाते थे और धन्यवाद भी करते थे गुप्ता सब्द कहां से आया क्योंकि मुझे कैवा डाट हुआ कि ये गुप्ता जो लोग है कैसे आये कैसे आये मैंने बहुत लोग उसे पूछा मगर बताया नहीं पाली पढ़ते पढ़ते मुझे पता चला कि जो गुप्त सब्द है वो basically संस्काइद भासाता है जो ओर्जिनल पाली भासा का सब्द है वो है गुप्त गुप्त माने होता है रक्षा यानि संरक्षत करना या गार्ड करना किसी चीज की सुरक्षा करना रक्षत करना संरक्षत करना या गार्ड करना और जो गुत्ता होता है यह उसका बहु बचन होता है यानि बहुत सारे गार्ड जो गुत्त कक्ष होता है इसका मतलब गार्ड़िट कक्ष हो गया संरक्षित हो गया सुरक्षित कक्ष हो गया उसको गुत्त कक्ष या गुत्त कक्ष बोलते है इसी परिकार जो गुत्त दरवा ये बोले गए हैं या गुप्त द्वार गुप्त द्वार यानि गुप्त द्वार उनको बोला गया है तो ये गुप्त जो है सब्द ये गुप्त से है आप अगर चंद गुप्त मौरिया आपने पड़ा हो तो चंद गुप्त मौरिया ये संस्काइद भासा का नाम है पाली और मौरया हो गया जो मौर बंस से आये हुएं उनका जो मौर उनका गोत है उनकी लाइनेज है जो उनकी फैमिली की एज है समुंद्र गुप्त मौरया यानि कि पूरा नाम है समुद्र गुप्त मौरया समुद्र गुप्त मौरे को बोलेंगे समुद्र गुप्त मौरे तो गुप्त माने यहाँ जो होता है वो गार्ड माने, सनक्षित माने जिसको गार्ड किया जाता है जो करता है इसको आरखक बोलते है आरखक का मतलब जो रक्षा करने वाला होता है जिसको बागी भासा में चौकीदार करके बोला गया उसको गुद्ध बोल सकते हैं तो ये बहुत सिंपल सा बहुत साधरन सा है जितने भी भारत के अंदर पुराने गुपत या गुपता लोग रहे हैं वो भारत के सारे के सारे बुद्ध के समय के बुद्ध की भाजा को जानने वाले, बुद्ध के अनुयाई और बुद्ध की जितनी सिक्षा है उसका लाग उठाने वाले कह सकते हैं धम्मिक लोग रहे हैं और आप अगर देखेंगे ध्यान से जानेंगे तो आपको पता चलेगा के गुप्त जो सब्द है वही दरसल बाद में गुप्त बना धन्यवाद करता है, का पुप्त नहीं बाति प्रहा है वहीं झाल झाल